बिस्मिल्ला रह्मान रहीम असलावलेकूम फ्रेंट आज हम बनाएंगे माशकी दल के धैंबड़े इसके लिए में दो से तीन घंटे तक माशकी दल को भीगने रख दली में 250 ग्राम माशकी दल है अब हम इसको पीछ लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी दल के हम पीछ लेंगे ज्यादा पानी भी नहीं दलना उसके अंदर ने तो भजिये तेल पीते तेल तेल हो जाते भजिये ने तो वन टेबल स्पून जिंजर गालिक पेस्ट दो हरी मिर्ची दाल के हम इसको पीछ लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी दाल के पीछेंगे अब हम इसको पीछ लेंगे अब यह माश की दाल पीछ के रड़ी हो गए अब हम इसमें टेश के हिसाब से नमक दालेंगे अच्छे से थोड़ी दर फेट लेंगे फेटने से अच्छा सौफ्ट होते हैं धने बड़े फेट लिए बाद हम एक पानी में देखेंगे यह अच्छे से फेटे गया नहीं पानी में दालेता है सफ लोट होना अब यह परफेक्ट है अब हम इसके धर बड़े बना लेंगे तेल गरम होने के लिए रख दी थे में अब हम इसमें धाएं बड़े दालेंगे सारे हम ऐसी दालेंगे तेल में कितने आए उतने दालेंगे हम अच्छे गोर्डन ब्रॉंड हुए तक हम इसे फ्राई कर लेंगे बाखे के भी हम ऐसी फ्राई करके निकाल लेंगे अब यह अब यह अब यह अब यह अब फ्राई हो गए अब हम निकाल लेंगे ख्रीट में वाकिके भी हम ऐसी फ्राई करके निकाल लेंगे आए अब यह दैंबड़े फ्राई होके रेडी हो गए अब हम थोड़े से पानी में नमक दल के भीगने रखेंगे दैंबड़े फिक्के ने होते इसमें पानी में भीगने रखेंगे स्वाप्त होते दैंबड़े अब हम इसमें जैंबड़े दल देंगे पांस से दस मीर तक भिगने रखेंगे जाद अब अबड़े भी दाले तो बहुत फूल जाते इसलिए में यह सैज में जाले में अब हम धैंगड़ां का धैंग बना के रख लिए इसके इसे खड़ा पानी धैंग दाल के नमक दाले अब यहां बगार भी रड़ी हो गया जीरा राया करिया पाक सुक्य मिर्ची अब हम इसमें छोड़ी दाल देंगे हल्दी से खड़ार अच्छा आता इसके अंदर धैंबड़ां को पानी में से निकाल लिए पानी स्कुिच करके सारे धहिंबड़े इसमें दाल लेंगे जालके स्केंदर बगार दालके डिशॉट करेंगे लिए अग्ष्ट एकि स्क्रेट डालेंगे जिए स्ट्रीट स्ट्राइल बनें और सुट्की बढाले टेंग आपके क्हींने पने जिर बनेंगे मेंunde अपकर और नहीं को हुआ अगर आप लोगों को यह दैंबड़ों की रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेर और मेरे चैनल पर आप लोग पहली बार आई तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरी वीडियो को आप लोग फूल वाच कीजिए शुक्रिया थैंक्स वर वाचिंग अलाह अफीज झालाह थे प्योग छूलाएब कश आप लोग पालाएब कार फूलाग से पहली बाही जोग खराग लोग जाँ कीजिए और मेरी वाचक पालाव जाज़ों कीजिए नखेर आप